बड़े थोड़ो जा डिफिकल्ट जा टॉपिक है बड़ लट एस ट्राइटू है बड़ा कॉमनली सुसाइटी दे विच सानू सार्यानों एक डेथ तो फियर लगदा है मौत तो डार लगदा है अन्नों आसी किस तरह हैंडल करना चाहिए थे की अप्रोच होने चाहिए है व कोई प्राब्लम ना आ जाए एड़े बारे सोचना बहुत वधिया गाला है ठीक है अपना त्यान रखना चाहिए है हल्दी रहना चाहिए बट एक लेवल तो बाद जदो ऐसी फ्रीक हो जाने है के सानू इलनेस नहीं होने चाहिए और इंसाइटी होने शुरू हो जान दिय है ओ अपने आपच एक बिमारी बांजा लिए जदो तेसी छोटे उन्हें यांग एज दे विच उन्हें ते हर कोई इंसान मेरे ख्याल हो सुले मौत नू त्यांदा नहीं है बच्चा नू कहलो यांग बच्चा नू कहलो नू आई ही लगदा है कैसी अमर है गया जदो सी 40 45 ते कन पहुंच दिया वी स्टार्ट ड्रेडिंग डेथ और इल्नेस ठीक है 40-45 साल तो बाद कोई बीमारी आजे इसी बहुत ज्यादा पैने की हो जाने है क्योंकि सानू लगदा है कि एह पहला स्टेप पे गया है टूर्ड डेथ और एह बड़ा साधी सुसाइटी ने नह लिए फिर बनाया इतने साधे विच पाया है जाद के डेथ दा फिर जड़ा ओ नाचुरल नहीं है गा बिल्कुल भी जिए मैंने तुसी कहलो के सुसाइटी दी कल्टिवेशन है के इंसान स्मोकिंग कर रहा है और तूह बारो काड रहा है ठीक है अंदरो तूह निकल रहा ह विर दे गवन दी जिने इंसान स्टाइट भी एक Шञर जिए बारो पार्श कर रहा है अंद्र इन स् Coming is natural ज्रुंग डे जोना बिल्कुल्ट के तूहाँ के तूहां की टोने कल्ना चाहिद है तूहां ओав ऊटोमग pamय चोन निकलना ज़ा antonsウ थीर्ट श्रूना एक नेकुररल प्रोसेस है जितते किते भी लाइफ होएगी डेथ होते होएगी होएगी और किसे भी नाचुरल चीज्स 시kom डर्ना is unnatural. इस तोटली अनिलाचरल. रषक्ञ तो बलाइटों हे रिजकल उन्द है सब्सक्राइब सब्सक्राइब पर बच्चा होधा ठीक नहीं होंदा बीमारी चीप यह ओनदा वारत जड़ी हूं दिया कारदी माँ बड़ी स्यानी हूं दिया तो इक दिन जदो हस्बेंड कम तो वापस आंदा है ना तो पुछ दाए के बेटा ठीक है गाया है हां ओक है थीख एगाया सुत्ता होया गाया ते बत खेंदे तुम मैंनो प्रशान दिख रही हैं ओखन दी अँदे प्रशान में एस करके दिख रही है की मेरी नेड़ी नाल दी गॉणडरन सिगी नय baik buatто nix लाइगे सिगी में मंगानी मैनो लोड नहीं पर तरटन नी Aucklandल ऑफ गया टूंग भाउड मोढव ट्रोग्जटे लेंधेर टूर्स धीम्हटर है इनक हमार tब सबिलिते अनिक कर देडिक जो करो मैंनों कों तूसी दसो के कॉन मालक है मैं मालक का कि ओ मालक है ओ मालकन बन गई आज अग जो दी था जोना हदा है कि तुह हो मालक है चीज साढ़ी डिटी थी तो फ़ी वापस भांगन दी वारी आ यज़ा तो नहीं दे रही ज़िया दस नॉट मीन पर है पर ओंक भी बड़ा स्याना होंदा है गालनों समझ जानदा है कि मेरी वाइफ की कहना चाह रही है कि जड़ी वाइफ कह रही है कि मेरा बच्चा सुत्ता होयाँ है यह जड़ी वाइफ कोई हो रहा है असी मालक नहीं है गया ते शायद असी बड़ी एजली एन्नों अक्सेप्ट कार लवांगे ते जड़ी साधे अंदर दर्दी पावनाम है वो काफी हाथ दिकन खतम हो जाएगी एज डर ऐस करके लगदा है क्योंकि असी अपने आपनों फिजिकल बॉडी दे नाल अडंटीफाय कर दे आसानों लाइफ दा मतलब सिर्फ बॉडी रिलेटेड लगदा है असी कदी अपनी बॉडी तो अगे कोई होडी होडी डिमेंशन हेगी है ओदे वाल कदी त्यान नहीं मार रहा जदके स्पिर्च्वालिटी दा मतलब असल चे आई होंदा है टू लुक ब्योंड यूर बॉडी अपने स्रीर तो पराउं होके एक अब्जर्वर दी तरह देखों कि होडी कोई डिमेंशन हेगी है ते जे तुसी ओ बाकी डिमेंशन नल अटाच होगे ते बॉडी नल एन्नी जादा अटाच्मेंट नहीं होएगी तो अडी सेकेंड़ी जरी डेथ है ओ हर सिच्वेशन दे वीचिक नेगेटिव आउटकम नहीं होंदी है एन वह सी बड़ा पॉजिटिवली भी यूज कर सक्द हो सक्दें जिस्षां के इसकों कोई तर्मीनल इएली पीशिंट यहां यहां कोई कट्नी देडलिचेश दे पीशंट होंदी है ओ बड़ी एगनीच पेंच जा रहे हूंदें ओना नहीं मंगदें ने मौत वंगदें किसानो ऐस दुख तो परमात्मा रिलीव करें तो सम्ट it is a relief death is a relief to those kind of people के तौनों ओस चीज तो छुटकारा मिल जानदा है तो हर वरी एदा एक नेगटिव असपेक्ट नहीं हैगा secondly तुसी ऐस चीज नो एक क्रेटिव फॉर्म च भी यूज कर सकते हो it's a true life story के महाराश्च्वर दे वेच इक टीचर सी गे ही स्टिल अलाइव स्याधारी मौंटेंज गया महाराश्च्वर दे वेच ओधे नालिक पिंड गया उत्यों रहन दे सिगे ते उना दे दो बच्चे ते एक बीवी सिगी ते एपिडेमिक किसे डिजीज आया ते तिनों बीवी ते बच्चे दोनों पूरे हो गए ते ओ बाच के ओ इंसान पागल हो गया जिदी सारी फामिली खतम हो गई मेंटली इंबैलन्स हो गया हो बंदा के मैं की करा ते करूं बाहर निकल गया समझ नहीं लगी किते जाना है जिद्धर दून मूं किता ओधर चला गया ते तुर्दयां तुर्दयां स्याद आरी जड़ियां मौंटेंस ही गया ओधे उत्ते चड़ना शुरू हो गया तो जीव ना कोई जनतों कुछ नहीं एकदम उजड़ी होई मौंटेंस ही ते उन्हों दमाग दे विचे कगल याद आई के जदो बच्पन दे विचे उत्ते आंदा होंदा सी गया ओधा बच्पन उसे पासे गुजरिया सी गया ते ओधो है सारे जड़ी परवत सी गया सारा हर परा सिगा उथे बैठा रंदा सी गया उथे जड़े वी उन्हों थोड़े बहुते फल मिल दे सीगे ओ तोड़ तोड़ के खाल रंदा सीगा ते एक वन फाइंडे उन्हें अपनी इमोशन नों पॉजिटिव लगान दी कोशिश की ती जन्हें वी उथे सीड्स दिग्यों इसी उन्हें अपने हथां दे नाल जगा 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 लगाए पानी दिता और उथे उन्हें चार लख द्रखत उगाए पच्छी साल उना दी रख्या किती और नाओ दे से दट स्याधारी मॉंटेंस आर दा बेस्टेस्ट ग्रीन इन बाट पार्ट अव दा क्या नाल कर सकते हैं गौतम बुद्धा केंदे के जदो उन्हें ने इक डेट बाडी देखी सिगी इक बिमार बंदा देख्या सी ते उन्हा नूं ऐस गाल्दा ग्यान हो गया सिगा के ऐचीज जड़ी है एक किसे ते भी आ सकती है इंसान है तो बाच नहीं सकता ते ऐस ची क्या जाना है के जड़े शम्शान काटून दे सिगे और शेर दे विच्चो विच रख दे सिगे तां जो लंग दे आंदे बंदे देख सकन के साधी जिंदगी दा अंत ऐई है ए गाल उन्हें दे दमाग से हमेशा रवे जो ऐस चीज नूं पॉजिटिव वे न ले सकन ते ओदा उना दा जड़ा डार है ऐस बारे ओ खतम हो जाए जदके साधे करना दे विच्च असी कोई मौत भी गाल करिये तो एकदम सारे चुप करा देने विच इस और नॉट पॉजिटिव रेस्पॉंस फेस करना चाहिए हर ओस चीज नूं जिदे तो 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 नूं दार लग अपनी मौत बारे सोचना है रोज सोचना है तो आई तो आई थे वंडर्फॉल थिंग्स कैन हैपन तो अस